जैसे राधिजी आपको स्वागत है मारी चनले गृूप पे आज आपके इस पर हमको ऑनालाइज करेंगे और आपके वैस्विल के बारे में जानेंगे किस परकार का विवाह आपके लिए चाह होगा कब होगा कैसे होगा वर्तवाना भी अपकी आयो 25 यर्स है आप कर लहें ठीक है यह आपका लेप्ट पाम है वैसे आप राइट हेंडर परसन है इससे हम जानेंगे आपके डेश्टिनी की बारमी यानि की प्रारप्त में क्या लि जीरा कार होना यहाँ पर आपके लिए थोरा सा बेहतर नहीं इसकारण क्योंकि विभाह की रिखाएं엔 खास कर जो मुव्मेंट कर रही है वे इसके तरब जुकती चली जा रहा है क्या होता है सकाफल गया पर अतियादी इक रेखाय होने के कारण क्या है कि एक एट्रeakseं ज चीज़े चल लही है वो बहुत हद तक हिल कर रही है आपको यानि कि आपके अंदर तक उतर रही है लेकिन क्या यह आपके लिए अच्छा रहेगा जी बिल्कुल नहीं क्योंकि हर्दे रेखा को अगर जैसे ही रेखा क्रोस करती है तो इसका सीधा से मतलब है कि यह जज़वा में रखना आपके लिए आपनों मुश्किल हो जाएगा लेकिन आपको कुछ करें फैसले लेने के लिए तैयर होना पड़ेगा क्योंकि बहुता में जाना हमेशा हमारे लिए च्छर नहीं होता है और मस्तिश करेखा भी इसे उसी प्रकार से सपोर्ट कर रही है क्योंकि इनकी गलत फैसले के समानों यहां पर बढ़ती चली जा रही है दूसरी जो आपके लिए एक तरीके से किनारे पर गए है ठीक है और बाद में जब आप कुछ गलत फैसले लेंगे उसके बाद ओचीजे आपके लिए परसानी का सबब बन जाएंगी और आप उनसे नहीं निकल पा पाज रहे हो तो एक और तरीके से समझा देता हूं कई बर क्या हो जाता है कि जैसे हम कुछ गलत ने पर चले जाते हैं और बाद में जब हमें इसका आप पराव परा होगा तो उस समय हम चाह के भी रिकवर नहीं कर पाते वापस अपनी चीजों की ब्यवस्तित नहीं कर पा कर लेते हैं परिस्तितिे कर लेते हैं लाब से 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 और पर चीजो तरह पर रहते हैं तो इसे परिस्तितिया यहाँ पर oldest की लिए अ दरपा हुए ठीक है अब नीचे जो दूसरी परिस्थितिया है उनके बारे में हम जानेंगे क्या आपको विकॉज आप इंट्रेलिजेंट हो ठीक है पर लिए क्या करना चाहिए जो कि आपके लिए अच्छा रहेगा फिलाल तो कुछ नहीं फिलाल तो आप जो वगर एक लिए ट्राइक है जो कि आपके लिए थोड़ी मुश्किल का सबब बन सकता है दून चीजों से आपके लिए सावधान डाना यहां पर अत्यधिक आवस्यक है इसके बाद अला कि आप कुछ स्टार्ट अगर आगर करना चाहिए तो आप इस्टार्ट की दिसा में बढ़ सकती है वो सारी चीज में भी आपके लिए बैतर रहेगा कौन सा समय आपके विवाह के लिए उप्यूक्त है जो आपके 28 क्रॉस कर जाती है उसके बाद ही विवाह के लिए आपके पास सबसे बढ़िया समय है उससे पहले होगा भी नहीं और करने का कुर मतलब भी नहीं है इसके अलाबा यहां प सोचने की छमता आप में परदान करता है यानि कि एक ज्यान होता है ज्यान है लेकिन बस यह है कि उसे कभर कर रखा है आपके जजबातों ने और मस्तिस रेखा के यहां पर जो दुआ किरतिया निकल लई है इन दोनों के परवाह होने एक असमंजस के स्थिति में वेक्ति को आपके लिए यहां पर बन पड़ा है इस से निकलना आपके लिए अतिन्त रवस्ष के अन्य था जो चीज़ी आपके लिए बहतर भी है वह आपके लिए बहतर परणाम देने की स्थिति में नहीं आपाएंगी ठीक है मस्तिस के रेखा इसके लावागा जो चंदर की दूसर साथ परवल है इसके अलाबा आगे की लाइफ कैसी रहेगी एसपर डेस्टीनी काफी अच्छी है ज्यादा समस्या यहां पर नहीं है ठीक है चलते हैं और अब आएंगे आपके राइट हैंड पर और वर्तमान परिस्तितियों को हम जानेंगे रैट हैंड में सबसे पहले बात करेंगे कैसी परिस्तितियां पर बंड रही है मैं इसकी अगर बात करें तो जैसा मैंने बताया है बिल्कुल उसी तरीके की है क्योंकि देखो चीजों को तुरह और में जादा किलियर कर दूना तो बस यहीं समझ लो कि अगर आप उसकी तरफ बढ़ते हैं जिसकी तरफ आपका एक मन बोल लहा है तो आपर क्या होगा कि अलगाओ की बाता जाएगी ठीक है जिसे आप अंगलिजी में डाइवर्स करते हो वैसी सिच्वेसन तक वो चीजे चली जाएंगे तो आपको काफी सावधानी से चीजों को आगे बढ़ाना है हम खाल बात इक कास मॉकर मिलते हैं चो जब खास मॉकर मिलते हैं यह खास बात करते हैं नो जो हम में सबसे बेहतर चीज़ें होते हैं, वही हम सामने वाले को दिखाते हैं वहाखा भी होता है, दस्तूल भी हुए है तो हमारी कमिया उहां पर नहीं आती है, बहुत कम बार ऐसा होता है कि मारी कमिया नचरा जाती है क्योंकि उस ट्राइम क्यों होता है लोग नौर्मली न चाहती हुए भी बहुत लोग मुखाटा लगाना ही पड़ता है ठीक है और क्या होता है कि जब आप एक दूसरे से प्यार कुरने कि यह पता चलता है कि चीजह किसी अलग की फिर उसके बाद सफ्रेक्संटा शुरु होता है वहाँ प्रेवा पर अलगान शुरु हो जाती है ठीक है तो चीजह को वह sontे Lets में के चाहिए लेकिन उसके अकॉटिंग उसकी आदत हो सकती है ठीक है तो जैसा है उसी तरीके से उसे एक्सेट करें मन में कोई डेत का मखना वना लिए चीजे इस तरीके से जारे हैं। तो उसका फल मिलेगा ये मिलेगा सारी दुनिया गाटन गाटन ऐसा कुछ नहीं है। चीजों को रियली टून के जनने की वोच्ष करें। और इसके लावा मस्तिस्क रेखा कि जो यहां पर बात हो रही है एक इस तरह ही सारा कड़ी देखो मैंने पहले भी कहा है काफी टैलेंटेड हो आप आप में ग्यान है अत्यतिक ग्यान है चीजों को समझने की बहतर तरीके से लेकिन जब भावना में हम बज जाते हैं तो कई सबसे पहले खुद का लोकन कर लेना और हम क्या चाहते हैं हमारी क्या सोच है खुद के लिए और आगे हम उसे किस तरीके से इंप्लिमेंट करने वाले सारी चीजों को अच्छी तरीके सोच के बिचार के फिर आपको आगे बढ़ना चाहिए विकॉज आप जिस लाइफ की तरफ जाएंगी वहां पे बहुत सारी बंदी से होंगी चीजे बिलकुल डिफर होंगी अलग होंगी फिर वह आपस लोटने अगर हम लोटते भी हैं तो बहुत सारे जख्म लेके जो कि फिर आपके लिए जिंदिगी बड़ एक नासूर की तरह काम करते हैं ठीक है तो उससे बचने की आप सकता है किसमत का सपोर्ट सहयोग है आपके चीवन में मतापीता का सहयोग आपको मिलेगा ठीक है और जो भी इवन की आप गवर्मेंट सर्विसेज के लिए आप ट्राइ करो तो बहुत ही बहतर है ठीक है कोई दिक्कत नहीं होगी लेकिन बिजनेस आपके लिए सबसे अच्छा है थोरे समय के लिए आप इन चीजों की तरफ नारूप कर सकते हो क्योंकि यो काफी परवल है तो निस् चीजे आपके साथ लगी हुई है इवन की फॉरें में काफी अच्छे वहां पे रुकने के साथ ही आपके लिए प्रोपर्टी वगराए भी उहां पे अच्छी खासी आपको प्राप्त होगी ठीक है इवन की ऐसा समय आएगा कि आप अपने मदर फादर वगरा को भी वहां लेके जा सकते हैं और वहीं सेटल होने के बारे में आप सोच सकते हैं लेकिन आप अपनी आपके भीतर जो एक यूद्ध चलना होता है उसका आप क्या करेंगी इसके बारे में आपको सोचना चाहिए हमेशा क्योंकि आप बहुत सारी चीजे साथ में लेके जी रही है ठीक ह इन फ्यूचर आप अगर कुछ बिजनेस करना चाहो तो क्या करना आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा आप इसके अलावा आप बूटिक रिलेटर कोई करना चाहो तो इन सब सारी चीजों की चीजी आप कर सकते भी को जी सब ऐसा है ना जिसमें किसी भी छेतर में आप पर की आपके साथ जीवन पर लगिडाने वाली है हमेश्या आपके साथ कुछ प्रॉब्लम कुछ प्रॉब्लम राख अब श्याद करने वाला है लेकिन आप अगर रुख तो और वी ज्यादा प्रोल्म आजाए कि रुखना मत चलते रहा ना तो पता नहीं चलेगा जाता ठीक है इस तरीके का है इसके अलावा दिमाग में आप वैसे कुछ रखते नहीं हो कभी रखना भी मत और जाता प्रेसर मत लेना नहीं तो डिप्रेसर में चले जाओगे पता अब नहीं चलेगा कब का चलेगा फिर आपके लिए मुश्किल हो जाएंगे कुछ ऐसे लोग हैं जो कि आपको बिविन प्रकार से बदनाम करने की कोशिस कर सकते हैं तो आपको अपने आख कान खुले रखने चाहिए कभी है मस सोचना कि अच्छा जिसको जो करना है करने द चले आफ्टर ट्वेंटीएट मेरेज आपकी होगी बहुत अच्छी होगी अगर प्रेंट के अगोडिंग होगी तो चीज़े आपके लिए बहतर जाएंगी हलाकि उस टाइम भी उतनी बहतर चली जाए पॉस्पिलिटीज इसकी कम है विकॉज आपकी एक चीतना है वह बह होगी चीज़े अच्छी चलेंगे तो अपका विचलेशन विकॉज आपने काफी सोट में जो फैक्ट्स हैं बस उन्हीं के बारे में अपने पुछना था तो यह सारी चीज़े मैंने बता दी एक और चीज़ का हेल्थ रिलेटेड में बताऊंगा कि थरा आप ध्यान रखन बिकॉज कुछ ऐसा हो सकता है जिसमें मानसिक गर्दन से उपर के चत्रों में सलीची के चत्रा की स्तेती पर सकती है और एज जब भी आपके होगी 29 और 30 अफ्टर मेरिज 1-2 यर्स में ए चीज़े आपके जिवन में आ सकती है सावधान नहीं किया हो सकता है फिर मिलते हैं तो तेकली जासरे रहा है तो तेकली जासरे रहा है थे फोटेटेस और गॉंटेक्ट तर वाट्सफ अगाए बाए